भारद्वाज मुनि बोले, हे ऋषिवर, आपने मुझे परम पुनीत राम कथा सुनाई, जिसे सुनकर मैं कृतार्थ हुआ। परंतु लंका-विजय के बाद बानरों के चरित्र के विषय में आपने कुछ नहीं कहा। अयोध्या लौटकर बानरों ने कैसे कार्य किए, सो अब समझाकर कहिए। याज्ञवल्क्य बोले, हे भारद्वाज, वह प्रसंग श्रद्धालु भक्तों के श्रवण योग्य नहीं है। उससे श्रद्धा स्खलित होती है। उस प्रसंग के वक्ता और श्रोता दोनों ही पाप के भागी होते हैं। तब भारद्वाज हाथ जोड़कर कहने लगे, भगवान, आप तो परम ज्ञानी हैं। आपको विदित ही है कि श्रद्धा के आवरण में सत्य को नहीं छिपाना चाहिए। मैं एक सामान्य सत्यान्वेषी हूं। कृपा कर मुझे बानरों का सत्य चरित्र ही सुनाइए। याज्ञवल्क्य प्रसन्न होकर बोले, हे मुनि, मैं तुम्हारी सत्यनिष्ठा देखकर परम प्रसन्न हुआ। तुम में पात्रता देखकर अब मैं तुम्हें वह दुर्लभ प्रसंग सुनाता हूं, सो ध्यान से सुनो। इतना कहकर याज्ञवल्क्य ने नेत्र बंद कर लिए और ध्यान मग्न हो गए। भारद्वाज उनके उस ज्ञानोदीप्त मुख को देखते रहे। उस सहज, शांत और सौम्य मुख पर आवेग और क्षोभ के चिन्ह प्रकट होने लगे और ललाट पर रेखाएं उभर आईं। फिर नेत्र खोलकर याज्ञवल्क्य ने कहना प्रारंभ किया, हे भारद्वाज, एक दिन भरत बड़े खिन्न और चिंतित मुख से महाराज रामचंद्र के पास गए और कहने लगे, भैया, आपके इन बानरों ने बड़ा उत्पात मचा रखा है। राज्य के नागरिक इनके दिन दूने उपद्रवों से तंग आ गए हैं। ये बानर लंका विजय के मद से उन्मत्त हो गए हैं। वे किसी के भी बगीचे में घुस जाते हैं और उसे नष्ट कर देते हैं। किसी के भी घर पर बरबस अधिकार जमा लेते हैं। किसी का भी धन धान्य छीन लेते हैं। किसी की भी स्त्री का अपहरण कर लेते हैं। नागरिक विरोध करते हैं तो कहते हैं कि हमने तुम्हारी स्वतंत्रता के लिए संग्राम किया था, हमने तुम्हारी भूमि को असुरों से बचाया, हम न लड़ते तो तुम अनार्यों की अधीनता में होते, हमने तुम्हारी आर्य भूमि के हेतु त्याग और बलिदान किया है। देखो हमारे शरीर के घाव। यह कहते कहते भरत आवेश से विचलित हो गए। फिर खींचते हुए बोले, भैया, मैंने आपसे पहले ही कहा था कि इन बंदरों को मुंह मत लगाइए। मैं इसीलिए चित्रकूट तक सेना लेकर गया था कि आप अयोध्या की अनुशासनपूर्ण सेना ही अपने साथ रखें, परंतु आपने मेरी बात नहीं मानी और अब हम परिणाम भुगत रहे हैं। ये आपके बानर प्रजा को लूट रहे हैं। एक प्रकार से बानर राज्य ही हो गया है। भरत के मुंह से क्रोध के कारण शब्द नहीं निकलते थे। वे मौन हो गए। रामचंद्र भी सिर नीचा करके सोचने लगे।
हे मुनिवर, उस समय मर्यादा पुरुषोत्तम के शांत मुख पर भी चिंता और उद्वेग के भाव उभरने लगे। सहसा द्वार पर कोलाहल सुनाई पड़ा। भरत तुरंत उठकर द्वार पर गए और थोड़ी देर बाद लौटे तो उनका मुख क्रोध से तमतमाया हुआ था। बड़े आवेश में अग्रज से बोले, भैया, आपके बानर नया बखेड़ा खड़ा कर रहे हैं। द्वार पर इकट्ठे हो गए हैं और चिल्ला रहे हैं कि हमने आर्य भूमि की रक्षा की है, इसलिए राज्य पर हमारा अधिकार है। राज्य के सब पद हमें मिलने चाहिए, हम शासन करेंगे। हे भारद्वाज, इतना सुनते ही राम उठे और भरत के साथ द्वार पर गए। उच्च स्वर में बोले, बानरों, अपनी करनी का बार बार बखान कर मुझे लज्जित मत करो। इस बात को कोई अस्वीकार नहीं करता कि तुमने देश के लिए संग्राम किया है, परंतु लड़ना एक बात है और शासन करना सर्वथा दूसरी बात। अब इस देश का विकास करना है, इसकी उन्नति करनी है। अतएव शासन का कार्य योग्य व्यक्तियों को ही सौंपा जाएगा। तुम लोग अन्य नागरिकों की भांति श्रम करके जीविकोपार्जन करो और प्रजा के सामने आदर्श उपस्थित करो। महाराज रामचंद्र के शब्द सुनकर बानरों में बड़ी हलचल मची। कुछ ने उनकी बात को उचित बतलाया, पर अधिकांश बानर क्रोध से दांत किटकिटाने लगे। उनमें जो मुखिया थे वे बोले, दोस्तों, ऐसे और भी इंटरेस्टिंग कहानियों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आइए अब आगे सुनते हैं। महाराज, हम श्रम नहीं कर सकते। आपकी जय बोलने से अधिक श्रम हमसे नहीं बनता। हमने संग्राम में पर्याप्त श्रम कर लिया। हमने इसलिए आर्य संग्राम में भाग नहीं लिया था कि बाद में हमें साधारण नागरिक की तरह खेतों में हल चलाना पड़ेगा, और अपनी योग्यता का परिचय हमने लंका में पर्याप्त दे दिया है। ये हमारे शरीर के घाव हमारी योग्यता के प्रमाण हैं। इन घावों से ही हमारी योग्यता आंकी जाए, हमारे घाव गिने जाएं। हे भारद्वाज, राम ने उन्हें समझाने का बहुत प्रयत्न किया, परंतु बानरों ने बुद्धि को तो वन में ही छोड़ दिया था। हताश होकर राम ने भरत से कहा, भाई, ये नहीं मानेंगे, इनके घाव गिनने का प्रबंध करना ही पड़ेगा। इसी समय उस भीड़ से गगनभेदी स्वर उठा, हमारे घाव गिने जाएं, हमारे घाव ही हमारी योग्यता है। तब भरत ने कहा, बानरों, अब शांत हो जाओ। कल अयोध्या में घाव पंजीयन कार्यालय खुलेगा। तुम लोग कार्यालय के अधिकारी के पास जाकर उसे अपने अपने सच्चे घाव दिखा, उसके प्रमाण पत्र लो। घावों की गिनती हो जाने पर तुम्हें योग्यतानुसार राज्य के पद दिए जाएंगे। इस पर बानरों ने हर्ष ध्वनि की। आकाश से देवताओं ने जय जयकार किया और पुष्प बरसाए। हे भारद्वाज, निठल्लों को दूसरे की विजय पर जय बोलने और फूल बरसाने के अतिरिक्त और काम ही क्या है?
बानर प्रसन्नता से अपने अपने निवास स्थान को लौट गए। दूसरे दिन नंग धड़ंग बानर राज्य मार्गों पर नाचते हुए घाव गिनाने जाने लगे। अयोध्या के सभ्य नागरिक उनके नग्न नृत्य देख लज्जा से मुंह फेर फेर लेते। हे भारद्वाज, इस समय बानरों ने बड़े बड़े विचित्र चरित्र किए। एक बानर अपने घर में तलवार से स्वयं ही शरीर पर घाव बना रहा था। उसकी स्त्री घबराकर बोली, नाथ, यह क्या कर रहे हो? बानर ने हंसकर कहा, प्रिय, शरीर में घाव बना रहा हूं। आजकल घाव गिनकर पद दिए जा रहे हैं। राम रावण संग्राम के समय तो भागकर जंगलों में छिप गया था। फिर जब राम की विजय सेना लौटी तो मैं उसमें शामिल हो गया। मेरी ही तरह अनेक बानर वन से निकलकर उस विजयी सेना में मिल गए। हमारे तन पर एक भी घाव नहीं था, इसलिए हमें सामान्य परिचारक का पद मिलता। अब हम लोग स्वयं घाव बना रहे हैं। स्त्री ने शंका जाहिर की, परंतु प्राणनाथ, क्या कार्यालय वाले यह नहीं समझेंगे कि घाव राम रावण संग्राम के नहीं हैं? बानर हंसकर बोला, प्रिय, तुम भोली हो, वहां भी धांधली चलती है। स्त्री बोली, प्रियतम, तुम कौन सा पद लोगे? बानर ने कहा, प्रिय, मैं कुलपति बनूंगा। मुझे बचपन से ही विद्या से बड़ा प्रेम है। मैं ऋषियों के आश्रम के आसपास मंडराया करता था। मैं विद्यार्थियों की छोटी खींचकर भागता था, हवन सामग्री झपट कर ले लेता था। एक बार एक ऋषि का कमंडल ही ले भागा था। इसी से तुम मेरे विद्या प्रेम का अनुमान लगा सकती हो। मैं तो कुलपति ही बनूंगा। याज्ञवल्क्य तनिक रुककर बोले, हे मुनि, इस प्रकार घाव गिना गिनाकर बानर जहां तहां राज्य के उच्च पदों पर आसीन हो गए और बानर वृत्ति के अनुसार राज्य करने लगे। कुछ काल तक अयोध्या में राम राज के स्थान पर वानर राज ही चला। भारद्वाज ने कहा, मुनिवर, बानर तो असंख्य थे और राज के पद संख्या में सीमित। शेष बानरों ने क्या किया? याज्ञवल्क्य बोले, हे मुनि, शेष बानर अनेक प्रकार के पाखंड रचकर प्रजा से धन हड़पने लगे। जब रामचंद्र ने जगत जननी सीता का परित्याग किया, तब कुछ बनारों ने सीता सहायता कोष खोल लिया और अयोध्या के उदार श्रद्धालु नागरिकों से चंदा लेकर खा गए। याज्ञवल्क्य ने अब आंखें बंद कर लीं और बड़ी देर चिंता में लीन रहे। फिर नेत्र खोलकर बोले, हे भारद्वाज, श्रद्धालुओं के लिए वर्जित यह प्रसंग मैंने तुम्हें सुनाया है। इसके कहने और सुनने वाले को पाप लगता है। अतएव हे मुनि, हम दोनों प्रायश्चित स्वरूप तीन दिनों तक उपवास करेंगे। यह कहानी यहीं खत्म होती है। और हाँ, अगर आप कोई अपने पसंद की कहानी सुनना चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताइए, मैं कोशिश करूंगी। और प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सुनने के लिए धन्यवाद।